तो आज जो है हम फिटर स्टेर की तेवरी के जो पांस कोष्टन की हमारी सीरीज चल रही थी पार्ट बारे करने वाले हैं ठीक हैं जो आपको पीडियाप कहां से मिले का था पीडियाप की है आपको इस वेजीट करना होगा www.globalite.org इस website पे आप जाएंगे हैं आपको बिल्कुल आथाने से जो आज का पीडिएप है प्लस इसके पहले की पीडिएप वहाँ से आपको मिल जाएंगे और आप डाउनलोड कर पाएंगे प्लस दूसरे सब्जेक्ट के भी मैट्रियों आप अलेबल होते हैं वैकें से ज प्लेइस्ट में क्या होगा कि आपको फिटर थेओरी के नाम से प्लेइस्ट मिल जाएंगे उसमें सारे वीडियो इसके इकठे आपको मिल जाएंगे और आपाने से देख पाएंगे पहला कुस्टन कह रहा है वर्नियर बेवल प्रोटेक्टर की एक उरेसी क्या है अगर पड़ना चाह रहा है चैप्टर वाइस टॉपीक वाइस कम्प्लीट बेसिक से तो उसके लिए जो है आपको प्लेइश्टोर से ग्लोबल आईट के एप डाउनलोड करना होगा प्लेश्टोर पे ग्लोबल आइटी सर्च किजेगा आपको एप मिल जाएगा उसे इंस्टॉ तो आपने देखा वहागा जो सबसे छोटा वाग होता हुआ एक डिगरी का होता है मतलब हम एक प्रोटेक्टर या एक चांदे के दौरा मिन्मम एक डिगीर का पर बना सकते हैं यहां सकते हैं लेकिन हमें उससे भी ज़्याजा की जरुबात हो उससे भी छोटा पर एक डिगि तो वुरुद णिख आपको दिखाने के लिए माले बना रहा हूं कितने का अगर मैं बहुत कि यह जो है एक डिगरी का इस एक डिगरी की निया कि थे यह कितना पाँ आपको करना है 12 भाग इसमें हम करेंगे कितना एक दो 3 4 5 6 7 8 9 10 11 और 12 इस टोटल होगे 12 हाग है एक डिक्री में कितना भाग किया बारबाग और यह छोटा सा भाग आपको दीख रहा है ना यह वाला भाग तो आप कितना कह सकते हैं एक डिक्री बटे तो जो एक भाग कर दो एक चोटा सा बार्ण पार बहाग कर देना है छोटा सा बाघ हमें मिलता है एक बटे बारावा भाग जो छोटा सा होता है इसके बडाबर वार्ण प्रोटेक्टर एक रूसिषी मिंमाब दे सकता है ठीक है अब यहां पर देख रहे हैं आप तो यह सब डिग्री में है यह मिनट में सेकिंड में एक डिग्री दिया है पांच डिग्री दिया है पांच मिनट पांच सेकिंड तो हम ऐसा करते हैं इसको मिनट में बदल लेते हैं मिनट में कैसे बदलेगा तो आपको मा एक डावाग के बराबर स्कंटा है यार पांच दूनों ऄकी बात है इसको में बद़ा लेंगे तो यहां पर आपर jako क्या होगा साउसा सभी तो और नगम प्रोर्टेक्टर की थे यहां व्युह से लेगे एक बते 12 च्नाहीं ही हुआ है के छोचसम less कि अग्ला करा है इस फर्णिय पर की रीडिंग क्ना एक है ठीक है हो सकते हैं आप है फोड़ा आपको दूनला दिख रहाा हूं मैं क्लिर्य आपको बता धूंगा शौज आप छाफ सकते आप हमें निकालना है वर्णिय की रीडिंग कि म에सा यहां में दे रखाये लिए इहांПर देख रहे इसका जो नीचे मेन इसके नहीं है उमारी वाएँ इस्केल होगा ओधने स्केल शुर्ट शुआ जयांपर आपे हां लोग व्याजघा कि अधर जोबी अपना यहाँ से श्टर्ट ठीक है तो मैं देखते हैं कि ORNERART SKILL का जीरो न हपां पर मैंनी स्क्रेज के तुम हमारी में उसके माउनी स्कील कर देखा जा तो यह वाला टुम है इसको बता रहाय फिर बीच में आपके ऐड़ारी यह devastate में फीर पेर चोटी चोटी नाइन है। पर चुटी चुटी लाइन यह बीच में पर एक बड़ी लाइन हो जाएगी थोड़ा सा जो आधे वाले प्याती है पिर इधर चुटी-चुटी होगी तो जीरो जो है आप देख रहे हैं जो में वर्नेर इसकेल का जीरो है वह इस बड़ी वाली लाइन से थोड़ी से आगे ह यहां पर देख रहे हैं कि यहां पर चार सिंटीमेटर होगा यहां पे कितना होगा तो आपको देखा प्रिक्नरवी फिर बड़ी लाइन है तबहुतनी झायए चोटी है पैस्ट कि तीन चार अगर पहुन समनाते हैं तो यहां पर याँ पर बड़ी लाइन आएगी यहां पहर बड़ी लाइन रही होती तो ऐसे आपर क्या होता है तीन होता है अपने से साथ होता लिए इतना है तो इतना जाल में तो इतना है तो इससे थोड़ा सांगे है मतलब में इसकील की माग कितना है इस वाले पर साड़े तीन होगा साड़े तीन से थोड़ा सा आगे है तो भाई 36 तो ले नहीं सब्सक्राइब तीन ही लेंगे ठीक है बाकि यहां वर्नेर इसकील कर दो रखा कि पचीसोवा वाग यह कौन सा भाग है पाच है दस है पंद्र है बीस है यह 25 पिर थीस है इस तरफ सह है तो होघे आप दिखा रखाए कि यह सीद में मिल रहा हैं किसके सीद में है तो यह भी दिखा रखाए चे के सीद में कौन सा बाव बिल्कुल कि वाग मिलगी आप 20 वपोन अब फार्मला क्या होता है छो निकालते हैं हाइ वर्नियर केलपर के लिए मेंजिस केल की माप में स्केल की माप प्लस वर्नियर स्केल से में स्केल के मिलने वाले भाग की संख्या वर्नियर स्केल का में स्केल से मिलने वाले भाग की संख्या एंट्र लिस्ट क Whilst They Cup हमें पता है वहजर मिल्म सकुरब लोंट लॉक्त होता है इस यह टो पे defces कि मार्ग कितनी है emanे बताया में दिर्ण चार सेंटीमिटर है हम में निकालते हैं यहां पर草र आपके mm दीया हुआ है तो चार संटी मीटर है मतला हम उसे 40 cm ले सकते हैं 1 cm में दस Use लेकिन हम द Uni के ऐसाइन हुए मैं जो साइवह कि मतला में 3 cm लेना पड़ेंगा कितना लेना पड़े तो यहां पर दिखा रहा कि पचीस वह भाग मिल रहा है तो यहां पर पचीस लिख लेंगे इंटू लिस्ट काउंट जीरो दूसम्डो जीरो दो बस सॉल्ट कर लेजिए ध्यान रखना है पहले जोड़ा नहीं जाता है पहले गुड़ा किया जाता है आपको याद होगा वाग जोग करके होता है कासा बांगुड़ा करते हैं पशिर चुड़ा ना फिर पहले जोड़ेंगे पहले जोड़ो पचास 25 जुना 50 दोंग पे दसमलों तो दोंग पे दसमलों लग जाएगा जिरो दूसलों पांच जिरो अब दोनों को जोड़ दीजिए 35 दसमलों पांच जीरो एमें ठीक है यहाँ पे देखेंगे तो option D आपका स्री हो जाएगा बहुत ही आसान होता है बस आपको लिस्ट काउंट क्या दो प्लत सिस्टम जानते होंगे कैसे सॉल्ट किया जाता है तो असान शेकर लेंगे नेक्स जलते हैं कि अगला question कर रहा है क्यों सत्व प्लेट हो सत्व प्लेट में सर्फेस प्लेट की बात कर रहा है तनाव मूद अच्छी कास्ट टागन से बने होते हैं पूछरा जो हमारी सर्फेस प्लेट होती है सत्व प्लेट का मतलब क्या आप जानते होंगे सर्फेस प्लेट जिसमें जाब को रखा जाता है सर्फेस प्लेट किसका बनाए जाता है तनाव मूद तनाव मूद का मतलब है इस्ट्रेस रिलीव मतलब जिसमें इस्ट्रेस ना हो इस्ट्रेस ना हो ठीक है तनाव ना हो अच्छी कास्टारन मतलब इस्ट्रेस रिलीफ कास्टारन से बने होते हैं आप जानते हैं सर्फेस प्लेस हम लोग कास्टारन का बनाया जाते हैं वह भी कौन से कास्टारन का जो इस्ट्रेस रिलीफ हो जिस कास्टाजन में stress ना हो तनाव ना हो ऐसा क्यों करते हैं छरण को रोखने के लिए छरण मतलब जंक से बचनाने के नहीं टूटने से रोकने के लिए यह भी सहीं नहीं है बिकृति को रोकने के लिए बिकृति का मतलब होता है आपकें surface प्लेट में नहीं हो जाए विक्रिती का मतलब क्या उसके पर फैड़ा नहीं हो जाए जिससे कि सर्फेस बनाने के बार्ट वाद को रोकने के लिए तेड़ेपन को रोकने के के लिए हम उसको इस्ट्री वाला जो है कास्टार ने यूज करते हैं कि इस कुछिशन पर चलेंगे कि समायोज्य समांतर ब्लाक का मुख खिलाब क्या है समायोज्य का मतलब कहना चाहरा है एड़ेस्ट टेवल कि एड़ेस्ट टेवल पैर्लल ब्लॉक पैर्लल ब्लॉक जो हमारा एड़ेस्टेबल पैर्लल ब्लॉक होता है उसका मुख खिलाब क्या है मिलाब क्या है यह यह पूछना जा रहा है ठीक है और से एको फिर्द करने करने के लिए क्या जबसे नबात करतें पैंडल ब्लॉक मैं होता है है डेति जोड़े मी पाया जाता है क्या है ऐसा दूर यह गुष्षबेमके गलं क्या होते हैं पैर्लल ब्लॉक और क मतल'll क्या है समांतर ब्लॉक let's समांतर का अकेली कोई चीज था समांतर नहीं हमां एक क्लिए फीट कि कहूं जो इसा थो नहीं है कभी भी जब technical मतलु क्यूंब होती है तब चया पाइस को होती है दोनों की साइज सेम होती है जब कभी भी हम सुझनदाों कि भी यह से विच करते हैं है शुच थो जिए तोagus हमाला बिल्कुल सीधा पकड़ा जाया है रहील वाइस डिल मसीन पर्शेश हम यूज करते हैं तो जबडों के बीच में जौब को पकड़ा जाता है जौब को पकड़ा जाता है तो अगर माल जी इस जबड़े के बीच में जौब थोड़ा भी टेपर पकड़ लिया जाए तो जब हम ड्रील करेंगे तो क्या होगा जो होल बनेगा इस जॉब मैफ रखे बन जाएगा तो हमारा जॉब इसके पारलल रहा है इस से की ड्रिल बिल्कुल सीधा हो सके इसके लिए क्या गिया जाता है कि इन दूनों जो जो जब यह तुकड़ा इदर एक तुकड़ा है इसके सारे हमारे जॉब को रख देंगे इन दुनों टुकड़े को पर जॉब आप आप उसे सब्सक्राइट करें तो जब होना बिल्कूल पैरनल रहेगा अब इसमें जो हो लोगा वो बिल्कुल सीधा होगा ठीक है तो यह काम होगा है पैरनल ब्लॉक कर लेकिन अगर मालेजिए जॉब मोटा है तब तो ठीक है इसको लगा के रख देंगे जॉब की उचाई बार तका जाएगे असान से आप जॉब में पकड़ लो अगर जॉब पतला है तब तब तो भाई इसमें कोई इसकी उचाई को कम ज्यादा तो कर दें सकते हैं तो इसके लिए आता है एड़्जेस्टेबल पैलल ब्लॉक यह ब्लॉक ऐसा होता है जिसकी मदद से हम इस ब्लॉक की उचाई को भी कम ज्यादा कर सकते हैं वह थोड़ तो इसलिए यूज किया जाता है तो यहां पर लिखाए न निर्धारिद करने के लिए और दी सही हो जाएगा किसलिए उज होता है विभीन उचाई उचाई को अम उसमें कम ज्यादा कर सकते हैं इसलिए एडजेस्टेबल गूल रहा है कि अडजेस्ट किया जा सकता है कि नेस्ट कुश्चन पर चलेंगी अगया कि यूनिवर्सल सर्फेस गेज के किस भाग का उपयोग आवस्यक सही पोजीशन पर इसक्राइबर को सेट करने के लिए किया जाता है देखिए एक तो होता है मेरे पास सर्फेस गेज नॉर्मल होता है उसका बेस होता है बेस में जो कि इसने फिक्स होता है या बेस होता है इसका इसका बेस में पीलर आपके लगा हुआ या इसनों के लगा हुआ है यहां पर नट बॉल्ट से क्लैम पर रहता है और स्क्राइबर लगा होता है इसमें कुछ अर्जस नहीं किया जा सकता दूसरा था यूनिवर्सल सर्फेस गे कि दूसरी चीज क्या है इसमें दूसरे यह भी है कि इस पर जो हमारा पीलर लगा होता है न पीलर या कॉलम बोलिए और इस पर भी वही काम है इसनग लगा होगा और इसनग की मदद से हमारा इसक्राइबर पकड़ा गया होगा लेकिन इसका जो पीलर होता है इसमें यहां पर इसके मदब साथ की साथ और यहां पर लगा होता है और यहां कर सकते हैं जब की उस्त dall कрь Gift कर सकते हैं लेकिन युनिवर्सल सर्फिस गेज में यहां पे एक रावकर आर्म लगा दी जाती है और इससे एक फाइन अजेस्टिंग यूनिट कर दिया जाता है जिसे हम इस स्कूर को टाइट लूज करके इस पीलर को भी इसक्राइबर तो पनीचे हो गाई इस पीलर को भी थोड़ा बहुत अ ठीक है तो वही होता है हमारा यहां पे फाइन इसक्रू होता है तो पूछ रहा होता है यह इसक्राइबर को सफिस्का कर लेते हैं अगर थोड़ा बहुत दिफ्रेंस रह गया हो तो उसके लिए फिर फाइन एडजस्टिंग यूनिट की मदब से हम इसको टाइट लूज करक के इस पिलर को कम जादा करके उसे सेट करते हैं तो सही पोजिशन के लिए फाइन अडजस्टिंग इसक्रू तो यह जो ऑप्शन डी रखा है यहां पर होगा फाइन अडश्मेंट इसक्रू उसकी मदब से पर लाया जाता है नेस्ट पर चलेंगे कि एक मीटर को मिली मीटर में बदले यह तो काफी आसान कोश्चन होगे जानते भी होंगे आप लोग एक मीटर में कितना मिली मीटर होता है यहां पर फर कि मिली मीटर अगर सी सही हो जाएगा कि इस भी लोग कर नाम क्या आपको भी लॉट फिगर में दिखा रखा है पूच रहा है नाम क्या है देखे बी गृट फिव लॉट अगर यहां यह यहांप सिंगल लेबल है सिंगल गुरुट गुरुट कुटा हुआ है वह वक्ता है दूसरा कै रहा है तो ब्लॉक को बता यह सिधर भी लेबल कटा हुआ है और वैसे इधर भी रहा होता है हुआ हुआ है तब हम कहते हैं कि डबल लेबल और एक ही गरूव साइड में कटा है तो डूल लेबल सिंगल इंग्रूव ही o कड़ जाता है एक अब एकी साइट दू झाट रहे हैं एक टो के लिवर है लेकिन डूब्ल ग्रो तभी हो जाता है यहांपर में दे रखा है शिंगल लेबल सिंगल ग्रूफ तो आजन भी सही हो जाए अगला कहा रहा है सन्योजन चेट जिसको की combination set बोलते हैं यक्स के रूप में चिनित भाग का नाम क्या है है कि कम सेट में में क्या क्या चीज़े एक यह होती है आपकी कि 20 से साथ संटिमीटर लंबी होती है और इसके बगल में यह है यह वाला जो पार्ट लगा हुआ है इसको बोलते हैं अश्कॉयर एड़ तीन हेड होते हैं इसमें बीच वाला जो होता है हमारा इंटर और जो लास्ट में अदि रखा हैं सेंटर रेट यह तीन होते हैं हमारे हैं कि स्क्वाइट इसक्वाइड का यूज लेक है अगर माई इस स्केल के साथ देखो तो यह दिग्री बना रहा है और तो मतल्ड किसी जवर का 90 डिग्री या 45 डिग्री चेक करने के लिए इसक्वाइड का यूज किया जाता है प्रोटेक्टर हेड में क्या होता है चाहदा होता है यह ह्ऴारा कोड मापने कि लिए लास्ट में जो है तो पूछ रखाए कि यह क्या चीजह है तो जो हमारा स्कॉरेट होता है स्कॉरेट के ऊपर यहां पे इस क्रूक टायप के ऐसे टाइट कियागी उतीner खोलेंगे मर फुल जाएगा और इस तरह से निकलता है जिसको बोलते हैं किया स्क्राइंबर हमरा इसके साथ स्क्राइबर दिया होता है mugorm master करके फिरे इसमें रख देते हैं उसमें फिर टाइट कर देते हैं तही नहीं पूछ रहा हता है तो जिसक्राइबल होता है और आपके प्रोटेक्टर हेड में बहुंता है और ऊफ़िगर पूसे को हुछता हैं नहीं होता है। है जहां रखना इस्क्राइबर कि इस्कॉारेड में है इस्कॉार डेस में बहुत फॉच्छा में बूड सिन्टरेड़् रांड केंद्र को खोजने के लिए किक खंधी इन यह इंत पर फबार मतलब गोल जोब है कोई हमारी गोल च्ढड़ है उसके सेंटर को ग्यात करना तो हम किस के लिपर का यूज करेंगे इनसाइट के लिपर जैनी के लिपर वद्धियर केवर्थ तब कर दोगे इनसाइट के लिपर किसी भी जॉब के इंटेन डायमेटर को निकालने क क्या जाता है कोई हमारे पास गुल जाब हो या कई स्लाट की लंबाई लेनी हो चौड़ाई लेनी उसके लिए भी उच करते हैं अगर यह गुल जाब है इसके अंदर कर डायमेटर पता करना है तो इस तरह हमारा या इसकी दुनों ट्रांगे क्या होती बाहर की तरह मुड़ी लेना हो आंत्रिक डायमेटर लेना हो कहीं पर गहराई माप नहीं हो तीनों कामों के लिए यूज किया जाता है वर नियर के लिपर लंबाई चौड़ा यूगर भी मापता है आउट साइट के लिपर यह कुछ इस टाइप से बनाता है इसका मूँ अंदर के तरह होता है इस यह अंदर कि दरफ यह होता है हमारा जैनी के लिपर इसको और ले केलिपर के नाम से भी जानते हैं ठीक है किसके नाम से और ले केलिपर के नाम से या हर्मोफ्रोडाइट केलिपर के नाम से भी जानते हैं अब इसको क्या करते हैं इसको लगाएंगे यहां पर यह जो मुड़ी वी टांग है यह बाहर रखते हैं और जो इसका नोक वाल यहां लगाईये और नूक की मदब से आइसे निसान लगा देजी आप रेट पर भी सकते फिर इस मोड़ी टांग को इस साइड और पर इससाइड पर इस साइड था हम ऐसा है हमेसा जो मुड़ी टांग है उसको इसके रापर सुपीय स कुछेंगे तो तो आज से निसान आजा को जब आयसकेज दो अब आपको इसकेल लेना है और सकी ही इस डाइगोनल को इस से एक जो बीच में सेटर होगा है जहां परher प्विंट कटेगा यह हिमारा होता राउंड बार का सेंटर होता है तो इस mlग ही पर से बिल्कुल आखाने से और राउंड बार का सेंटर निकाल सकते हैं नेस्ट कुछिशन के चलेंगे अगला कुछिशन कह रहा है चेनी में यह से किन्हित कोड का नाम क्या है ठीक है यह से पूछ रहा है यहां पर देखा जाएंगे यहां पर बूल रहा है कि अगला को पूछ रहा है यहां पर देख लेते हैं और यह जो चीजल का यह सेंटर है और यहां से भी इंगल देखते हैं कि इस इंगल को कौन से पूछ यह तो हमसे वाला पूछ रहा है मैं आपको सभी यहां पर बता देखा हूं ठीक है तो यह जो इंगल होता है हमारा चीजल का एक इंगल यहां से यहां पे होता है एक इंगल यहां पे होता है और एक इंगल यहां पे होता है ठीक है तो यह वाला जो इंगल है अलफा यह होता है आपका क्या क्लियर रेंस इंगल जो चीजल और वर्क्न फीस की बीच में जिया जाता है जिससे जादा टच ना करेवा इस फ्क्सन ना हो ठीक लिए ओलर बीच वालबं बीटा होता है अमारा बीटा होता है हमारा प्रोईट इंगल पौईंट इंगल यहां पिर कहीं पे कंट इंगल भी बोलता है, कातने वाले इंगल, जो hai यह उता है हमारा रेक इंगल, यहीं से चिप्स हमारी टकलाते भी निकलती है, इसको बोलते हैं, रेक इंगल और जो यह आपको दिख रहा है, चीजल के axis और जो कटीवी surface है, इसके बीट में जो angle बनता है, इसको बोलते हैं, angle of inclination, इंगला इंकलाइनेशन मतलब जुकाओ कोड होता है तो ही हमारे चीजल में अधिक है ते आप से पूसर रखाता अलफावाला और अप्पावला हमारा क्या है इसमें फिगर में ख्लीरेंस इंगल ते आपक्सम हमारा डी सही हो जाएगा ख्लीरेंस इंगल निकाशी को ठीक है अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो ज्यादा ज्यादा सेयर कीजिएगा और आगे क्यों कुस्षिन है हम लोग नेक वीडियो में करेंगे थैंक्यू